हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है एक और एक्साइटिंग नए वीडियो में। अगर आप एक स्टूडेंट हो और अगर आप एक laptop लेना चाहते हो और अगर आपका बजट काफ़ी कम है तो ये वीडियो आप ही के लिए है। आज मैं आपको चार ऐसे laptop बताऊंगा जो कि काफ़ी बजट फ्रेंडली है, काफ़ी अच्छे फीचर्स के साथ आता है और जिसका प्राइस थर्टी थाउजेंड से नीचे है। तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, शुरू से लेकर एंड तक देखते रहना।
तो जब भी
तो अगर आप आज के टाइम पे एक laptop लेना चाहते हो और अगर आप एक स्टूडेंट हो तो कुछ पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ, तो उसके हिसाब से आप laptop परचेस कर सकते हो। पहला चीज़ है कि जो laptop है थोड़ा सा आप लाइट वेट लीजिए, क्योंकि अगर आप स्टूडेंट हो तो आपको laptop कैरी करना हो सकता है, तो laptop जितना हल्का होगा उतना अच्छा होगा। और जो दूसरा पॉइंट है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप कोई भी जो laptop लीजिए उसमें हार्ड डिस्क आप नहीं लीजिए, आप हमेशा इसको एसएसडी के साथ लीजिए। और अगर आप हार्ड डिस्क लोगे तो कुछ टाइम के बाद laptop स्लो हो जाएगा, तो इसलिए मैं सजेस्ट करता हूँ कि हमेशा एसएसडी वाला जो laptop है इसको परचेस कीजिए। और एक चीज़, जो laptop है इसमें एटलीस्ट आठ जी बी का रैम होना चाहिए, नहीं तो बाद में जाके फिर से आपके laptop में लैग आ सकता है। तो आपको मिनिमम आठ जी बी के साथ जाना चाहिए। तो आज मैं आपको चार ऐसे laptop बताऊंगा जिसका प्राइस काफ़ी कम है और जिसमें आपको काफ़ी बढ़िया फीचर्स देखने को मिलता है। तो चलिए देख लेते हैं पहला जो laptop है ये कौन सा वाला laptop है। तो अगर आपका बजट काफ़ी कम है, पंद्रह सोलह हज़ार के आसपास है, तो आपको मैं एक ही laptop सजेस्ट करने वाला हूँ जो कि है PrimeBook 4G, जो कि शार्क टैंक में भी आया था। तो ये जो laptop है ये बेसिकली एक एंड्रॉयड वाला laptop है। तो इसमें आपको H D I P S display देखने को मिलता है जो कि 11 इंच का है। काफ़ी छोटा सा laptop है, काफ़ी लाइट वेट है, एक के जी के आसपास इसका आपको वेट देखने को मिलेगा, तो आप कैरी करने में कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। तो इसका जो सी पी यू है वो है मीडियाटेक का और इसका मॉडल नंबर है M T eight seven eight eight, जो कि एक नॉर्मली बजट फ्रेंडली एक सी पी यू है। और इसी के साथ साथ इसमें चार G B L P D D R four RAM देखने को मिलता है और सिक्सटी फोर जी बी तक आपको यहाँ पर स्टोरेज देखने को मिलेगा, जिसको आप माइक्रो एस डी कार्ड के हेल्प से एक्सपेंड कर सकते हो। इसी के साथ साथ इसमें आपको प्राइम ओ एस देखने को मिलता है। तो एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि ये जो laptop है ये एक एंड्रॉयड laptop है, इसमें आपको ना ही क्रोम ओ एस देखने को मिलेगा और ना ही आपको विंडोज़ देखने को मिलेगा। जो आप आपके फ़ोन में यूज़ करते हो, जो एंड्रॉयड वाला फ़ोन है, बिल्कुल ऐसे ही आपको ओ एस देखने को मिलेगा, थोड़ा सा आपको चेंजेस देखने को मिलेगा, लेकिन जो एप्लीकेशन है वो मोर और लेस सेम ही देखने को मिलेगा। तो अगर आप प्रोग्रामिंग जैसे काम करते हो या फिर ऐसे कुछ सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो जो कि विंडोज़ में सपोर्ट करता है, तो दैट केस वो जो सॉफ्टवेयर है ये आपको इस laptop में देखने को नहीं मिलेगा। और अगर आप सॉफ्टवेयर या फिर वेब डेवलपमेंट जैसे काम करते हो तो दैट केस मैं आपको ये बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा। और इस laptop में आप फोर जी सिम भी लगा सकते हो जिसमें आप कॉल भी ले सकते हो। इसी के साथ साथ इसमें डुअल बैंड वाईफाई सपोर्ट करता है। और इसका जो प्राइस है वो है सोलह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, तो काफ़ी कम प्राइस के साथ ये आता है। तो अगर आपका बजट बहुत ही कम है और जो पॉइंट्स मैं बताया उसको अगर आप कंसीडर कर सकते हो तो डेफिनेटली आप PrimeBook 4G जो laptop है इसको परचेस कर सकते हो। नंबर थ्री पे जो laptop आता है वो है इन्फिनिक्स का Y1 Plus Neo, जो कि twenty three thousand nine ninety rupees के आता है। लेकिन इसका जो प्राइस है इसके हिसाब से इसका जो फीचर्स है काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है।
तो पहली बात, इसमें जो प्रोसेसर है वो है इंटेल सेलेरॉन का, जो कि क्वाड कोर सीपीयू है और ये 11 जेन सीपीयू है। और जो सीपीयू का मॉडल नंबर है वो है एन फाइव वन जीरो जीरो। इसमें आपको आठ जी बी रैम देखने को मिलता है, जो कि L P D D R four X RAM है। इसी के साथ टू फिफ्टी सिक्स जी बी का यहाँ पर आपको एस एस डी देखने को मिलेगा और ये नॉर्मल एस एस डी नहीं है, यहाँ पर आपको N V M E P C I three point O यहाँ पर आपको जो स्टोरेज है वो देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी फास्ट होता है नॉर्मल जो साटा ड्राइव होता है। इसी के साथ साथ जो इसका डिस्प्ले है इसका भी क्वालिटी काफ़ी सही है। यहाँ पर आपको 15.6 इंचेस का डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि एक full H D I P S display है, तो डिस्प्ले भी काफ़ी सही है इसका। और इसी के साथ आपको इसमें इंटेल इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स देखने को मिलता है और जो इसका वेट है वो भी काफ़ी कम है। यहाँ पर आपको 1.76 केजी का यहाँ पर आपको वेट देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप अगर आप इसको ट्रैवलिंग के लिए यूज़ करना चाहते हो तो भी आप आराम से कर सकते हो। इसी के साथ साथ इसमें आपको डी टी एस ऑडियो यहाँ पर सपोर्ट देखने को मिलता है, बैकलिट कीबोर्ड देखने को मिलता है, जो कि इस प्राइस रेंज में आपको किसी भी laptop में देखने को नॉर्मली नहीं मिलता। यहाँ पर जो बॉडी है ये एल्यूमिनियम एलॉय का बॉडी है, तो काफ़ी मजबूत है और काफ़ी एक प्रीमियम क्वालिटी आपको देखने को मिलेगा। टाइप सी चार्जिंग का भी सपोर्ट यहाँ पर दिया गया है। इसी के साथ साथ जो इसका वेब कैम है इसमें आपको एलईडीज देखने को मिलता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो इसमें काफ़ी सारे फीचर्स भर भर के दिया गया है। तो डेफिनेटली अगर आपका बजट कम है और अगर आप ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ के आसपास खर्च करना चाहते हो तो डेफिनेटली आप इन्फिनिक्स का जो Y1 Plus Neo जो laptop है इसको परचेस कर सकते हो। नंबर टू पे जो laptop है ये भी इन्फिनिक्स की तरफ से आता है और यह है इन्फिनिक्स का x2 slim और इसमें दिया गया है इंटेल का कोर आई थ्री जो कि एक इलेवन जेन सीपीयू है। तो हाँ, इसमें आपको तो थोड़ा सा कम जनरेशन का सीपीयू देखने को मिलता है, लेकिन इस प्राइस रेंज के हिसाब से ठीक ठाक है। और यहाँ पर जो रैम है वो आठ जी बी का L P D D R four X RAM देखने को मिलता है। Again two fifty six G B का N V M E P C I three यहाँ पर आपको स्टोरेज देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको जो डिस्प्ले है वो फोर्टीन इंच का डिस्प्ले देखने को मिलता है, थोड़ा सा छोटा है, थोड़ा सा लाइट वेट भी होगा। ये फुल एच डी डिस्प्ले है। इसी के साथ साथ यहाँ पर आपको जो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है वो देखने को मिलता है इंटेल का, और जिसका वेट है वो भी काफ़ी सही है। यहाँ पर आपको सिर्फ 1.24 केजी का वेट देखने को मिलता है, तो काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है। इसी के साथ इसमें भी आपको बैकलिट कीबोर्ड देखने को मिलेगा, डी टी एस साउंड सपोर्ट देखने को मिलेगा। इसमें भी आपको वेब कैम में आपको एलईडीज देखने को मिलता है और टाइप सी चार्जिंग भी इसमें दिया गया है। तो इसमें भी जो फीचर्स है काफ़ी अच्छा है। तो डेफिनेटली आप ये जो laptop है इन्फिनिक्स का x2 slim इसको भी परचेस कर सकते हो। और नंबर वन का जो laptop है इसको देखने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को SCRIBE जरूर करना, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना। तो नंबर वन पे जो laptop है वो है Acer Extensa 15 और इसका प्राइस है twenty nine thousand nine ninety rupees. इसमें आपको राइजन सीपीयू देखने को मिलता है, जो कि राइजन थ्री क्वाड कोर है और इसका मॉडल नंबर है सेवन थ्री टू जीरो यू, जो कि बेसिकली एक एपीयू होता है, मतलब एक्सेलरेटेड प्रोसेसिंग यूनिट होता है, जिसमें आपको सीपीयू के साथ साथ यहाँ पर आपको डेडिकेटेड ग्राफिक्स भी देखने को मिलता है, जो कि इंटेल का रेडियन वेगा ग्राफिक्स होता है। काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस भी उसमें आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको आठ जी बी का रैम देखने को मिलता है, जो कि L P D D R five RAM है, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर आपको टू फिफ्टी सिक्स जी बी का N V M E S देखने को मिलता है, जो कि पीसीआई यहाँ पर आपको जेन फोर सपोर्ट देखने को मिलेगा। जो इसका डिस्प्ले है वो है फुल एचडी का डिस्प्ले 15.6 इंचेस का। और यहाँ पर जो इसका डिस्प्ले क्वालिटी है वो टीएफटी डिस्प्ले है, तो यहाँ पर आपको आईपीएस डिस्प्ले देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन ओवरऑल जो डिस्प्ले क्वालिटी है ठीक ठाक है। जीपीयू की बात करें तो इसमें आपको एएमडी रेडियन का जो वेगा ग्राफिक्स होता है वो देखने को मिलता है और इसका भी वेट काफ़ी सही है, 1.78 केजी का वेट है और इसमें आपको टाइप सी का सपोर्ट देखने को मिलता है। कॉन्स की बात करें तो पहला चीज़ है कि इसमें आपको टीएफटी डिस्प्ले देखने को मिलेगा और दूसरा है इसमें आपको कोई भी बैकलिट कीबोर्ड देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर प्राइस के हिसाब से कंसीडर किया जाए तो ये जो laptop है काफ़ी अच्छा फीचर्स के साथ आता है और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस भी ये प्रोवाइड कर देगा। तो अगर आपका बजट थर्टी थाउजेंड से नीचे है तो ये जो laptop है इसको आप परचेज कर सकते हो अपने प्राइस रेंज और आपके नीड के हिसाब से। और सारे laptop का परचेस लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो या फिर कोई भी सजेशन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को SCRIBE करने के साथ साथ पास वाला जो बेल आइकन है उसको भी आप दबा दीजिए। फिर मिलता हूँ मैं एक और एक्साइटिंग नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you and good bye.